What's up everybody and welcome back to another video आज हलो मैं से कहले वाले माइंक्राफ्ट और आज माइंक्राफ्ट में हम लोग कर दे वाले है रेड्स्टोनिंग तो मैं कल रात को सोच रहा था कि मैंने बहुत टाइम से माइंक्राफ्ट में रेड्स्टोन से कुछ नहीं बनाया इनफेक्ट आई थिंग मैंने लास्ट रेड्स्टोन से कुछ भी कंट्राप्शन बनाया था हीरो ब्राइन SMP में और वो भी बहुत टाइम पहले तो आज बहुत टाइम के बाद मेरा अक्चुली मन कर रहे है कि हम लोग रेड्स्टोन से कुछ बनाए और आज मैं वही करते बाला हूँ तो मैंने पिछले हीरो ब्राइन SMP के वीडियो में मैंने तुम लोगों दिखाया था एक सेल्फ हीलिंग वाल मतलब एक ऐसा वाल जो अपने आपको लगातार हील कर सकता है मतलब तुम वाल को उपर तोड़ो कि वह अपने आपको हील कर लेगा और ये वीडियो डालने के बाद अफकोस बहुत लोगों को जानना था कि ये वाला वाल मैंने कैसे बनाया तो बेसिकली आज के वीडियो में हम लोग इसी वाल को बनाने वाले तो ये जो self-healing wall है ये कोई नया concept नहीं है ये concept बहुत पुराना है और इसको बहुत सारे लोगों ने पहले बना भी लिया है पर इन लोगों ने Minecraft के पुराने version में इसको बनाया और जैसे Minecraft के नए-ने versions है Minecraft का जो mechanics है वो चेंज हुआ है और इस नए mechanics में थोड़ा सा कुछ changes करना पड़ा है इसको बनाने के लिए तो यार बिना डाइवे इसके चलते माइं-क्राफ्ट के अंदर बनाते redstone से the self-healing wall और इसको बनाने के लिए हम लोगों को जो चीज अबसे पहले चाहिए उसको ले लेंगे ठीक है तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक वाटर बकेट एक लावा बकेट हमें redstone की यहां से लगेंगे redstone के pistons हमें लगेंगे observers हमें लगनेवाले redstone के dus और हमें लगेंगे register की repeat र और हमें लगेंगे कुछ blocks त ब्लॉक्स के लिए हम लोग लेंगे iron के blocks जिस्ते ये बहुत सुदर दिखता है और हम लोग लेंगे white color का glass जिससे ये और जाहां सुन्दर दिखता है तो basic के लिए अ वाल है ये सेल फीलिंग वाल का चो यह बहुत सिंपल है सेल फीलिंग वौल जो है वो बनता से कोबलस्टोन जेन्डरएटर से हभी जन लोग को नहीं बद्दा की कबलस स्वीयरेटर क्या होता है तो बेजिकली अघर तुम एक साइड का चुरू करते हैं सबसे पहले हम लोग को यहाँ पर कुछ इस तरह से साथ लगाने एक दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ फिर इसके बाद हमें यहाँ पर इसको ऐसा लगाने का है यहाँ पर से इसको ऐसा लगाने का है और यह अपना लगाकर हो चुका है तो हमने अभी इसको लगा दिया इससे हम लोग इसको बनाना स्टार्ट करेंगे अभी इसके बाद हमें क्या करना है हमें यहाँ पर इसको ऐसे ऐसे एक और एक्सेंड कर लेने का है और फिर इसके ऊपर हम लोग लगाएंगे हमारे स्टिकी पिस्टन अग जबने के बाद हमें यहाँ पर आयदिंक संफjer नहीं हमें इस्टिकी बिस्टन लगाने के बाद हमें स्टिकी पिस्टन के आगे कुछS इस तरह से अधि अ फिर रहे एक और हमें लगाने पड़ेंगे ऐसे एसे आफसर वर्स कर realiz Anda कर दो करें तो हमें चाहिए एक लाइन का ऑब्जरवर और उस पूरा एक लाइन चाहिए पिस्टन्स तो ये हो गया अपना सबसे टार्टिंग ठीक है ये बन चुका अपना सबसे स्टार्टिंग जिससे ये पूरा चीज बननेवाली है और अभी अमें क्या करने का है अभी अपने को ना इसके ऊपर ऐसा इसको बंद करने का है और हमें इसको यहां से भी कुछ ऐसे ऐसे बंद कर देना है ठीक है अब इसके बाद हमें इसको यहां से बंद करना है इस तरह और इसको पूरा इसे बंद कर देने का है इसको तो यह हम टीक है और ढाई दामेग्स तुम लोग को यह शोचिब ग्रेग्स का यह च nhấtलि उसका कंशाव आइस अगल के मारने का और चैल को सब्सक्राइब कर देगा और अगर तुन वीडियो को लाइक करो आज के वीडियो का लाइक ने थोड़ा उचा रखते हैं अगर आज के वीडियो में वन लैक लाइक पूरे हो गए तो हम लोग ना इससा एक रेच्टों का सीरीज चालू करेंगे जिसमें हम लोग अलग अलग टाइप के रेच्टों ने कंट्राप्शन बढ़ाते रहेंगे तो जल्दी वीडियो का लाइक करो और उसके बाद हमें लावा को लेना है और हमें लावा डालना है यहाँ पर आई थिंक इसको मैं ऐसे राला था राइट अगर तो इसको तोड़ोगे तो वहाँ पर नया बन जाएगा तो मगर इसको फिर से तोड़ोगे वहाँ पर एक और नया बन जाएगा और तो इसको तोड़ोगे वहाँ फिर से एक और नया बन जाएगा और सेम इदर भी होने वाला है यहाँ पर तोड़ोगे तो नया बन जा करना है हम लोगों ने यहां पर न था को कुछ लगाए है अभी हमें न इन पिस्टोन को पावर करते कि हमें चाहिए कि इन पिस्ट से पावर जाए ताकि जो प्रिस्टोन को कोब अब धक्या देती रहे ऐसे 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 रेस्च्रों के डश्क लगाना है इसे तुम देख से तो इसको उपर पिंग तिया और नीचे और ज्यादा आगया यह यह उपर चला गया और नीचे सारे कॉम स्थे बन गया ना इस मैं बूल जो को रगा अपूरा में तो यह लगाने की बाद अगला हमको चाहिए स्टिक पिस्टन तो अब हम लोग क्या कर रहे हैं मैंने एक चीज थोड़ा सा इधर हग दिया अ यह लग गया अशंओ और यह लग गया अश्वां अब मैं बाहर को हाओ और यहじゃあ रहा है तो यह हमने एक sticky piston लगा दिया है और sticky piston के पीछे हमको इस तरह से observer को आईसे करके आईसा लगाने का है अभी तुम लोग सोचोगे मैं यह sticky piston को आईसा क्यों लगा रहा हूँ पर तुम लोग को बता हूँ को मैं क्यों लगा रहा हूँ ठीक है तो अभी मैं क्या करने वाला हूँ अभी यहाँ पर मैं एक रेश्ट्रोल क्लॉक बनाने वाला हूँ जो क्लॉक पावर करेगा इस टिकी piston को और यह sticky piston इस observer को आगे छोड़ेगा जैसे यह observer आगे जाएगा यह चीज़ पावर होगा और यहाँ से चीज़ को ऊपर भेगा जाएगा I am sorry but मैं जानताा हूँ ज्यादा साइन्स ओ गया है ठोड़ा सा बनाने वाप सात है तो इसको बनाने कि हमें अक्शल एक dispenser चाहिए तो इसको लेंगे dispenser को हम यहां रखेंगे dispenser के उपर हम लोग इसको ऐसा रख देंगे और उसके बाद हमें लेना है observer और हमें लगाने है तीन observers और उसके पीछे हमें इसको ऐसा लगा देने का है और इसको हमें एक, दो, तीन लगाना है और इसको लगा देना है and I think so तो यह बन चुका है क्या यह बन चुका है? जानने का सिर्फ एक की तरीका है हमें रेश्ट्रों का यह ना पड़ेगा और हमें इसे पावर करना है नई रूको मैंने इसे उल्टा लगा दिया इसको आमें ऐसे लगाना है ओ येस ओके थोड़ा तुरूको जा रहा है आरम से यह बन गया 30 टिक का ग्लोग अब तुम लोगर देखो तो वो बरमबर उपर जा रहा है वो एक्जाट्ली जैसे यहाँ पर कॉबस्चन बन रहा है यह इसको पर धकेल रहा है ओ भाई क्या मस्तगाब कर रहा है जैसे ओके अभी हो गया अभी हो गया क्योंकि यहाँ पर यह लिमिंट तक बहुच चुका है अभी इसका पुश लिमिट होता है पिस्चन का वो पुश लिमिट के आगे पिस्चन पुश नहीं करेगा तो अभी हमें ना इस क्लॉक को तोड़ना पड़ेगा और हमें ना एक्चुली इसको भी पुरा तोड़ना पड़ेगा क्योंकि अभी हमें क्या करने का है अभी ना अपने को अगला इसको थोड़ा सा उपर बनाने का है तो मैं जल्दी से इसको तोड़ लेता हूं यहां से तो अभी हमने इसको तोड़ दिया अभी हमें क्या करना है हमें लेना है obsidian और हमें लगाना है obsidian को यहाँ पर उपर और यहाँ पर भी उपर अब मैंना obsidian क्यों लगा है क्योंकि obsidian एक ऐसा प्लगा कि इसको sticky piston या piston मूव नहीं कर सकते हैं अगर तुम्हारे पास obsidian नहीं है तुम अबसी रंगी जगा फरनेस भी यूज कर सकते हो पर देन अगर तुम लोग इतना बना रहे हो तो यार थोड़ा लावा जालागी obsidian लेकिया क्या कर रहे हो तो यह हो चुका है अभी इसके बाद हमें क्या करना ह है और आगे जाकर हमें लगाने है ऐसे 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 अब्जर्वर्स और उस अब्जर्वर्स के पीछे हमें लगाने है पिस्टन तो अभी क्या हो रहे है यह टिक से यह इसको आगे पुछ कर रहे है और यह सेम चीज इसको पुछ करेगा इसको यहां तक लेकर आएगा त तो basically जो चीज हमने नीचे किया था कि नीचे से उपर धकेल रहा है अभी हमें सेम चीज करता है पर यहाँ पर उपर की जगा हमें इसको धकेल लेदा है लेफ साइड में अब ही अम लोग इसको उपर power देने के लिए दो चीज कर सकते हैं सबसे पहला तो हम लोग जो ये clock है इसी को use करेंगे और इसके power को उपर यहां तक लेकर आएंगे या दूसरा हम लोग यहां पर एक नया clock बनाएंगे अब मुझे लगए कि यहां पर एक नया clock बनाना बैस्ट लेगा क्योंकि यह जो clock है थर्टी टिक का clock है और थर्टी टिक के clock में यह एक को move करेंगा पर यहां पर हम लोग दो उप्युक्त के लिए साथ यहां को एक लिए आइन का block लगा लेना है और हम पहलेए इसको बना लेगे तो यहां पर आइन का promise प्लोग यहां पर यहां पर अपन यहां पर यहां पर आइन का ब önलॉक 55K Breaking पीटर्स को और इसको लगाने के बाद और इसको लगाने के बाद हमें यहाँ पर एक block of redstone लगाना है जिससे यह चलना हो जाएगा और मैंने हग दिया वेट प्लीस यह लग गया और यह लग गया जिससे यह घग गया मैं क्या हुआ फ्रेश्टोन करने में ठीक है, या बो रेश्टरो ब्लॉक से ये चालू हो जाएगा, इसको तोड़ना है, 不टवन लगना न इसे और ये क्लॉक बन चुका है हम तो यह clock pon चुका यह इसको push करना चालू कर दिया है और हमें सिर्व इस clock को चालू करना है नीचे जा कर तो अभी यह उपर रहना चाहि है यह इसको आगे पुछ करना चाहि है और यह इसको आगे push करता रहेगा यह इसको भी लेकर आगे जाएगा तो अभी क्या हो रहा है अभी नीचे दो cobblestone generator लगे हुए जो cobblestone बना रहे है उपर फेक रहे है और उसके साथ-साथ यहां से भी cobblestone मर जो कि एक साथ मस्ट सा बहुत सारा cobblestone आ रहे है तो यहां तक बन चुका है मैंने just realized कि इसमें problem है इसमें problem यह हो रहा है कि अगर मैं इसको यहां से तोड़ू तो सिर्फ वही इसको पुश कर रहे है और इसको कुछ फरागी नहीं पड़ रहे है कुछ तो करना पड़ेगा इसका मेरे पास एक मस्सा आइडिया है क्या करना पड़ेगा तो एक काम करते हैं हमने जो यहां से इसको पुश करने का बनाया हुआ है हमें सेम चीज को यहां पर ही बनाते हैं और इसको ना हम लोग actually एक लेवल नीचे पुश कर सकते हैं या दो लेवल नीचे या दो लेवल उपर क्या हम लोग इसको यहाँ पुछ कर सकते हैं I think so, हम लोग कर सकते हैं तो हमें यहाँ पर observers लगाने हैं उसके पीछे pistons लगाने हैं और इसको लगाने के बाद हमें यहाँ पर लगाना है बहुत सारा glass और इस glass के सामने लग जाएंगे redstone के dust और क्या यह signal नीचे नहीं जाएंगा वाइट ग्लास से सकने नीचे नहीं जाता तो चमतकारी बात हो रही है आजाओ नीचे और यह actually पूरा पावर कर रहा है मुझे डर लग रहा था कि एंड तक पावर नहीं कर पाएगा ओके ओके तो ना प्लान में थोड़ा सा चेंज रहने का मैंने actually initially प्लान किया था कि हम लोग एक ही से पुष करेंगे पर अभी हम लोग इसको दो से पुष करेंगे जिससे और ज्यादा मजाएगा तो यह हो चुका है यह चीज बन गे आप इसको पुरा तोड़ लेंगे हम लोग इतना सा एरिया लेंगे आगे और इसको हम लोग लाकर इदर ब्लॉक करेंगे और इसको भी लाकर हम लोग यहाँ पर ब्लॉक कर देंगे obsidian under this हमें यहाँ पर ऐसे आएप आझो हर नीचे लगाते लगाने इस लगाने मैं नीचे का पर धी से लगवाएं कहा लगा है मैंने जानतो हमें इसको लगाना यहाँ पर और ऐसके ओपर आझ यहाँ एपने pistons अब इसको तोड़ देंगे ए नही हम एक सेकेंड हम इसको आज लगाने के जगा य humano Cause न ये शायद से लफड़े कर सकता है हम इसको लगा देंगे ऐसे फिर ना इसको फिर पीछे नीचे यह अरशो करता है और इसको आज बोग हम पिस्बून देंगे आब पिस्टेंस मुझे इसके लिए ना थोड़ा और ज्यादा फास्ट एक रेस्टोन ना क्लॉक चाहिए तो ये क्लॉक इसके लिए सही है पर इसके लिए हमें कुछ एक अलग सा क्लॉक चाहिए ओके तो अभी हमें ना यहाँ पर इसके लिए एक और नया क्लॉक बनाना है एक comparator यहाँ पर एक redstone का repeater यहाँ पर और इसके बाद हमें redstone के dust को कुछ इस तरह से लगाना है या हमें यहाँ पर लगाना है repeater और यह हमें यहाँ पर लगाना है तो यह लग चुका है और उसके बाद हमें इसके पीछे एक redstone का block लगा देना है और इसे हमें alternate कर देना है तो मैंने ये वाला clock क्यों बना है क्योंकि ये clock में हम लोग सीधा सीधा repeater से speed को हम लोग change कर सकते है जो हम लोग इसमें भी कर सकते हैं पर इसमें करना बहुत easy है तो ये हो गया slow, ये हो गया super fast, ये हो गया थोड़ा और fast, ये थोड़ा और slow but I think ये सबसे slow जो है वो सही है तो अभी काम करते हैं सारे clocks को लगा देते हैं और देखते हैं कि जिस कैसे काम करते हैं और अभी आपना चालू हो गया पूरा system यहां से push हो रहा है नीचे से आ रहा है, उपर जा रहा है, उपर से push हो रहा है और यहां से push हो रहा है तो हमारे जो self healing wall है, वो almost तयार हो चुका है अभी ये जो final push है, final push यहां से आ रहा है सारे चीजरे जन्टे ओर ही है, सब generate होके यहां तक आ रही है अब इसको पहले हम लोग पूरा उपर तक आने देंगे जो पूरा उपर आ चुका है एक बार ये सारे चीज़े चलना बंद हो जाए जिसका मतलब ये है कि ये पूरा उपर तक आ चुका है तो अभी अगर मैं चल के इसको यहां से तोड़ हूँ जैसे कि ये एक दो तीचार हो गया और ये अपने आपको फटाक से हील कर रहा है अभी अभी ये जो मशीन है ये मशीन का जो रेस्ट्रिक्शन है वो यही है कि यहां पर ना सिर्फ दो कॉबरस्टोन जेनरेटर है मतलब ये दो कॉबस्टोन जेनरेटर जितना फास्ट कॉबस्टोन बनाएगा उतनी जल्दी ये वाल हील होगी और अभी सोचो कि अगर इस दो की जगा हम लोग यहाँ पर मल्टिपल लाइन से बना दे और इस सारे जेनरेटर से जो कॉबस्टोन है वो सीधा आकर एक वाल में निकले तो आइधिंग एक पॉइंट पर ये वाल इतना ओपी हो सकता है कि इसको अगर तुम ऐसे भी तोड़ते रहो ना तो भी इसो कोई तोड़ नहीं पाएगा जो की अब भी तोड़ नहीं पा रहा है इसने तोड़ दिया तो ये फटक से आकर वापस बन गया ओशेट एक सेंटर का लाइन क्यों नहीं बन रहा है आ रहा है धिरे धिरे आ रहा है इसका एक solution भी है पर इसका जो solution है वो बहुत लमबा है बेसिकल इसका solution क्या है यहां पर मैंने जो single single piston यूज़ बनाया हूँ प्यार यहां पर हमें यूज़ करना है double piston और double piston से somewhat यह problem solve हो जाता है यह था the basics of creating the self-healing wall जो मैंने Hero Brian SMP में बनाया हुआ है और यह तुम लोगे बासरों सब्सक्राइब बने सुभाना बहुत ज्यादा easy है so guys I think आज की वीडियो के लिए बस इतना ही और तुम लोगे मुझे comment लगे बताओ कि क्या मैं यह Redstone के series हो continue करूँ क्योंकि ना मेरे को Redstone माने है बहुत जादा मज़ा आता है और आज ना इतना दिलों के बाद Redstone का कुछ बना के बाए दिल कुछ हो गया मचा आ गया बहुत टाइम बाद हमने किया है so anyway guys thank you so much for watching the video वीडियो बसने हैं तो लाइक करो चैनल परने हो सब्सक्राइब करो और तुम से मिलता हो में अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई